नमस्ते दोस्तों, हमारे बहुत सारे दोस्तों के मन में एक क्वेश्चन था कि अगर हम बैंक से Credit Card लेना चाहते हैं तो उसके लिए अगर हमारी कोई इनकम ना हो या हमारा कोई income proof ना हो और साथ में कोई मान लीजिए कोई credit history भी ना हो, तो उस केस में क्या हमें Credit Card मिल सकता है? फॉर एग्जांपल अगर कोई सैलरीड बंदा है और उसका जो अकाउंट है उसमें सैलरी नहीं आ रही, उसको कैश में क्रेडिट मिल रहा है, उसको कैश में सैलरी मिल रही है, या फिर उसकी इनकम टैक्स रिटर्न्स भी नहीं है, सोलह नंबर फॉर्म भी नहीं है और उसकी जो सैलरी स्लिप्स भी नहीं है, या फिर अगर कोई बंदा बिजनेस कर रहा है तो अगर वो बिजनेसमैन है तो उसकी कोई इनकम टैक्स रिटर्न्स नहीं है, जीएसटी रिटर्न्स नहीं है, कोई भी मतलब उसके पास आ, ऐसा proof नहीं है जिससे वो जस्टिफाई कर सके अपनी इनकम को, तो इन that case क्या उसको Credit Card मिल सकता है बैंक से? सेकेंडली, अगर कोई credit history नहीं है, फॉर एग्जांपल अगर हम सिबिल स्कोर की बात करें तो अगर सिबिल स्कोर माइनस वन आ रहा है, मींस आपने कभी कोई लोन नहीं लिया, कोई रिसेंट history नहीं है आपकी, इन that case क्या आपको Credit Card मिल सकता है? सो दोस्तों, इसका सिंपल आंसर है यस। चाहे आपका कोई बिजनेस proof ना हो या सैलरी proof ना हो या फिर इवन आपकी अगर कोई credit history ना हो, क्योंकि banks जो है वो credit history देखकर आपको Credit Card देते हैं। अगर Credit Card की जो history है, आपकी जो क्रेडिट की history है वो अगर माइनस वन है, माइनस वन का मतलब होता है कि कोई history नहीं है, आपने कभी लोन नहीं लिया, उस केस में भी आपको Credit Card मिल सकता है। सो दोस्तों, इसको दो तरीकों से हम कर सकते हैं। फर्स्टली आपको करना क्या है, बैंक में जाके अपना एक फिक्स्ड डिपॉजिट खोलना है, यानी कि एक एफडी करवानी है। उस एफडी के अमाउंट के अगेंस्ट आपको एक Credit Card मिलेगा। उस एफडी के अगेंस्ट Credit Card की लिमिट कितनी होगी, आप लेके चलिए कि 75% से लेके तकरीबन 90% तक मैक्सिमम जो बैंक है वो आपको क्रेडिट दे देंगे। Credit Card की जो लिमिट है वो उतनी बना देंगे। अगर एक लाख की एफडी है तो मोटा मोटा पचहत्तर हजार से नब्बे हजार तक आपको इजीली Credit Card मिल जाएगा। सेकंड तरीका है जो Credit Card लेने का, वो ये है कि जहां पे आपके ऑलरेडी अकाउंट्स हैं, आपने अपने अकाउंट मेंटेन कर रखे हैं, चाहे आपकी सैलरी किसी बैंक में नहीं आ रही, चाहे आप बिजनेस proof मेंटेन नहीं कर रहे, चाहे आपका सिबिल स्कोर नहीं है, लेकिन अगर आपका किसी बैंक में कुछ डिपॉजिट पड़ा हुआ है और वहां पे वो रहता है कुछ सेविंग के रूप में, एफडी के रूप में, तो बैंक अपने ऐसे कस्टमर्स को अभी आइडेंटिफाई करता है अपने टूल्स के थ्रू और उनको प्री अप्रूव्ड कार्ड देता है। प्री अप्रूव्ड Credit Card उनको दिए जाते हैं। तो अगर आपको चेक करना है तो बहुत सारे banks ने अभी स्टार्ट किया है कि अपनी वेबसाइट के ऊपर उन्होंने एक लिंक दिया हुआ है, तो वहां पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि क्या आप एलिजिबल हैं प्री अप्रूव्ड Credit Card के लिए। तो उसके लिए आपको बैंक की वेबसाइट पर जाना है, उनके जो प्री अप्रूव्ड Credit Card के लिंक को क्लिक करके वहां पे अपनी डिटेल्स फिल करनी है। आपको ओटीपी वगैरह आएगा, उसको आप जब वेरीफाई करते हैं तो आपके अकाउंट की जो समरी है उसके हिसाब से बैंक आपको बता देगा कि क्या आप बिना किसी proof के, बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन के आप Credit Card के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। अगर आप एलिजिबल हैं आप वहीं से अप्लाई कर सकते हैं। तो आपका जो Credit Card है बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन के और बिना किसी proof के वो बन के आपके घर पे आ जाएगा। तो जब आपके पास Credit Card बन के आ जाता है तो अपने Credit Card को अच्छे से यूज कीजिए, उसकी रीपेमेंट प्रॉपरली कीजिए, टाइमली कीजिए और इससे आपका क्रेडिट स्कोर बढ़ेगा। तो आपको बहुत सारे और बैंक अप्रोच करेंगे क्रेडिट कार्ड्स के लिए, तो ऐसे आप और भी क्रेडिट कार्ड्स ले सकते हैं। सो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको हमारा आज का Credit Card बिना किसी proof के और बिना किसी credit history के कैसे लिया जाए, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.